आईलेंड का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में मौलदीव्स जैसी कई खुबसूरत जगों का ख्याल आता है लेकिन भारत में भी एक ऐसा आईलेंड है जो मौलदीव्स जैसी जगों को भी पीछे छोड़ने में कुछ गम नहीं है आज हम आपको एक ऐसे आईलेंड के बारे में बताने जा रहे हैं जो पूरी दुनिया में अपने खुबसूरती के लिए जाना जाता है ये आईलेंड कहीं और नहीं बलकि भारत में ही है आईलेंड होने के साथ साथ ये भारत का यूरियन टेरिटिरी भी है और पहली बार भारत ये तिरंगा इसी आईलेंड की राजधानी में लहराय गया था और सदी की पहली सूरज की किरन भी इसी आईलेंड पर पड़ी थी 20 रुपे के इंडियन नोट की पीछे जो जंगल है वो भी इसी आईलेंड का है भाई साथ ही दुनिया के सबसे बड़े कच्छुए भी यहीं पाये जाते हैं इसके लावा यहां एक ऐसी जनजाती रहती है जिन्हें आम लोगों से मिलने पर सरकार ने पूरी तरह से बैन लगा रखा है कई मामलों में मौल दीवस को भी पीछे छोड़ चुका यह आईलेंड आज भारत की पहचान माना जाता है इस आईलेंड से जुड़ी कई ऐसी बाते हैं जिनके बारे में आपने आज से पहले कभी नहीं सुना होगा दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं अन्डमान एन निकोबार की तो देर किस बात की अपना सीट बेल्ट बांढ़ लीजे अच्छे से और निकलते हैं दुनिया के सबसे खुब्सूरत आइलन्ड अन्डमान एन निकोबार की एक शानधार सफर पर दोस्तो बंगाल की खाड़ी के देक्षन में हिंद महसागर में स्थित अंडमान एन निकोबार की राजदानी पोर्ट ब्लेयर है यहां की कुल जन संग्या 4.30 लाख की करीब है आबादी के लिहाज से यह जगे काफी छोटी है लेकिन इसके खाशत कुछ क्याम नहीं है अंडमान एन निकोबार भारत का एक यूनियन टेरिटरी आइलेंड है अंडमान एन निकोबार पाथ सो बहतर चोटे और बड़े दूइपों से मिलकर बना हुआ है ये धुईप समू यहाँ के सफेद रेट और अपने जंगलों के लिए पूरी दुनिया में मशूर है अंडमान एन निकोबार आइलेंड में कई भाशाएं बूली जाती है ये बात तो कई बार साबित हो चुकी है कि भारत और खुबसूरती का नाता काफी पुराना रहा है कभी गोल्डन बर्ड की नाम से पूरी दुनिया में प्रसिद्ध भारत आज अपने राज्ये और अपनी प्राकरती खुबसूरती के लिए जाना जाता है विदेश घुमने जाने वाले लोग शायद ही भूल जाते हैं कि भारत में भी कई ऐसी जगए है जहां का नजारा आपको सब कुछ भूलने पर मजबूर कर देगा ऐसी ही एक जगए है अंडमान एन निकोबार आइलेंड भारत का वो हिस्सा जिसके बारे में आज हर कोई जानता है हर किसी ने अपने लाइफ में अंडमान एन निकोबार जाने का सपना देखा होगा लेकिन इससे जुड़ी कई ऐसी बाते हैं जिसके बारे में आपने आज से पहले शायद ही कभी सुना हो, अंडमान और निकोबार आइलेंड को भारत के सबसे सुन्दर यूनियन टेरिटरी में से एक माना जाता है। भारत के इस यूनियन टेरिटरी का नाम थोड़ा हटकर है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर इस द्वीब का नाम पड़ा कैसी। चलिए बताते है कि आखिर अंडमान और निकोबार का मतलब होता क्या है। दरसल अंडमान और निकोबार द्वीब समू का नाम मलय भाशा के शब्द हांदू मन से निकला है, जो कि भगवान हनुमान के नाम का परिवर्थित रूप है। इसके लाबा निकोबार शब्द का मतलब होता है नगन लोगों की भूमी। जैसा कि आप जानते ही है कि अंडमान और निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर हैं, तब 1947 में यह भारत का यूनियन टेरिटरी बना। अंडमान और निकोबार की अपनी एक अलग इतिहा से यहां कभी एक इंसान का राजध नहीं रहा। सत्रवे शिताबदी तक अंडमान और निकोबार पर मराठाओं का शासन रहा। बाद में यहां अंग्रेजों का शासन रहा, जब सेकंड वर्ल्ड बॉर्ड चल रहा था, तब उस दौरान जापान में इस पर अपना हक जमाया था। इस आइलेंड पर तीन साल तक जापान का कबज़ रहा। सिर्फ इतना ही नहीं कुछ समय के लिए निता जी सुभाष चंदर बोज जी की आजाद हिंद फौज ने अंडमान एन निकोबार को अपने अंडर में रखा था। अंडमान एन निकोबार का नाम पूरी दुनिया जानती है और टूरिस्ट की फेवरिट डेस्टिनीशन होने के बावजूद लोग इस जगह को पूरी तरह से देख नहीं पाते। इस वीप के कुल पाच सुभहतर आइलेंड में से सिर्फ 36 पर ही घूमा जा सकता है। इसके लावा बाकी आइलेंड घूमने और रहने लाइक नहीं है। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि अंडमान गोवा की तरह है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। अंडमान गोवा से बिलकुल अलग है। दूर दूर तक फैला हुआ ये शान समंदर और इसका नीला रंग किसी को भी अपनी और आसानी से आकशित कर सकता है। अंडमान में आकर लोगों के मन को शांती मिलती है और स्ट्रेस कम होता है। अंडमान एन निकोबार की सबसे बड़ी खाशित यहां रहने वाली जनजातियां। अंडमान एन निकोबार में लंबे समय से कई जनजातियां रही हैं। जिन में निकोबारी ओंगी, जारवा, महान, अंडमानी और शांतनी जनजातियां शामिल है। वहीं अगर जार्वा जनजाती की बात करें तो जार्वा जनजाती मानुसभिता की सबसे पुरानी जनजातियों में से एक है जो हिंद महसागर के टापों पर पिछले 55,000 सालों से रह रहे हैं दिल्चेस्प बात यह है कि इस जनजाती से आम लोगों के मिलने पर पाबंदी लगी हुई है जी हाँ जार्वा जनजाती इलाके से केवल एक अंडमान ट्रंक रोड गुजरती है जार्वा एलाके में जाने के लिए लगातार एक साथ गाड़ियां बिना रुके गुजरती है और किसी भी गाड़ि को रुकने की अजासत नहीं है तरसल जार्वा जनजाती के लोग हजारों साल पहले अफ्रिका से यहां आ कर बसे थे सरकार न इस जनजाते के लोगों से आम नागरी को या परेटकों के मिलने पर पाबंदी लगा रखी है क्योंकि सरकार चाहती है कि इन लोगों की संस्कुती पर आधुनिक संस्कुती का प्रभाव ना पड़े यहां के लोग इसे जनजाते के लोगों को आदिवासी कहते हैं इनके संख्या 500 से भी कम है यह लोग बाहरी लोगों से खुद भी इसलिए बातचीत नहीं करते क्योंकि इने बाहरी लोगों से डर लगता है जारवा जनजाते के लोग आज भी धनुश बान से शिकार करते हैं और इसी से मचलिया और केकडो का शिकार करते हैं दोस्तों काला पाने के सजा बीते जमाने की एक ऐसी सजा थी जिसके नाम से कैदी काप में लगते थे दरसल ये एक जेल थी जिसे सैलिलर जेल के नाम से जाना जाता था ये जेल अंडमान निकोबार दूइब के राजधानी पोर्ट ब्लेयर में बनी हुई है इसे अंग्रेजो द्वारा भारती स्वतंतरता संग्राम के सानानियों को कैद रखने के लिए बनाय गया था कहते हैं कि इस जेल में नजाने कितने ही भारतियों को फासी की सजा दी गई थी इसके लावा कई तो दूसरी वज़ों सो भी मर गए थी लेकिन इसका रिकार्ड कहीं मौजूद नहीं है इसी वज़े से इस जेल को भारती इतिहास का एक काला ध्याय कहा जाता है अंडमान एन निकोबार में दुनिया का सबसे बड़ा कच्वा पाया जाता है जिसका नाम है डेर्मोचैलिस खोरियेचा इसके लावा यहां पर दुनिया का दूसरा सबसे छोटा कच्वा ओलिव राइडली भी पाया जाता है वहीं अगर डेर्मो चैलिस खोरी एचा के बाद करे तो कच्वों के इन प्रजाती को लेथर बैक सी टर्टल भी कहा जाता है कच्वों की ये प्रजाती दिखने में भयानक होती है और इनका वजन ही 900 किलो तक का होता है दुनिया में सिफ चार ही ऐसी जगह है जहां लेथर बैक सी टर्टल पाई जाते हैं जिन में अंडमान एन निकोबार का नाम भी शामिल है इन कच्वों के अलावा कोकोनट क्रैब इस आइलेंड में पाया जाता है ये साइज में बहुत बड़े होते हैं और पाने से दूर रहते हैं इनकी बड़ी संख्या अंडमान पर पाई जाती है इन्हें कोकोनट केकड़ा इसलिए भी कहते हैं तूकि पाने के बजाए इन्हें नारियल के पेड़ पर चटना सबसे ज्यादा पसंद होता है अंडमान एन निकोबार में मचलियों का सबसे ज्यादा ध्यान रखा जाता है सरकार ने यहाँ फिशिंग बैन कर रखी है समुद्री घास खाते है दोस्तों इसके लावा अगर आपने ध्यान दिया होगा तो 20 रुपए के नोट की पीछ एक जंगल बना होता है भारती मुद्रा में जो 20 रुपए के नोट पर जंगल बना हुआ है वो अंडमान द्वीब का ही हिस्सा है यह तस्वीर अंडमान के एक खुबसूरत द्वीब की है जिसका नाम है नौर्थ बे आइलेंड माउंट हैरियट अंडमान निकुबार द्वीब समुग की दूसरी सबसे बड़ी उंची पाड़ी है और यही से 20 रुपए के नोट पर बना ही जंगल साफ देखा जा सकता है अंडमान एन निकुबार का इंडरा पॉइंट भी सबसे खास है इसके खास होने के पीछे भी एक वज़े है दरसल यह भारत के एक डम दक्षन मिस्थित है और इसे भारत का आखरी बिंतु भी कहा जाता है इसका नाम भारत की पूरो प्रधान मंतरी इंडरा गांधी जी के नाम पर रखा गया है लेकिन इस पॉइंट का इतिहास भगवान राम से जुड़ा है लंका पर चठाई करने से पहले भगवान राम ने इसी पॉइंट पर क्रोध में आकर समुद्र से रास्ता मांगने के लिए अपना धनुश उठाया था तब से लेकर एक तरफ का समुद्र शांत है तो दूसरी तरफ लहरों की उधल पुधल रहती है इसी रास्ते पर राम सेतु बना है इंदिरा पॉइंट का लाइट हाउस भारत होते हुए मलेशिया और मलक का जाते हुए जहाजों को रोश्णी देने का काम करता है अंडमान निकुबार में देश की पहली ऐसी कमान है जो तीनों से नाओ को मिला कर बनाए गई है साल 2015 में सरकार ने यहाँ पर कई तरह के प्रोजेक्स शिरू किये थे जिनका मकसद तीनों से नाओ की बीच आपसी मनमुटाब को ठीक करना था अकसर जॉला मुखी की तुलना सोते हुए शैतान से की जाती है जो जाकते ही सामने आने वाली हर चीज को खत्म कर देता है वहीं अगर बात करें जॉला मुखी की तो देश का एक लौता सक्रिय वालकेनों अंडमान में ही है जो की पोर्ट ब्लेर से 135 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है यानि कि भारत में सिर्फ अंडमान में वालकेनों देखा जा सकता है इससे जॉला मुखी को बैरन जॉला मुखी कहा ज़ाता है ये वालकेनों सिर्फ भारत का ही नहीं बलकी पूरे दक्षिन एज्या का एक मात्र सक्रिय जॉला मुखी है लगभग 3 किलोमीटर की दायरे में फैले बैरन दूरी जॉला मुखी के आसपास कोई हरियाली या कोई आबादी यहां तक की जीव जन्तू भी नहीं है दोस्तों चाही वो पश्चिम बंगाल हो तमिल नाडू हो केरला हो अंडमान निकुबार में आपको भारत के हर राज्य से आए लोग बसे हुए दिख जाएंगे यही कारण है कि अंडमान एन निकुबार को छोटा भारत भी कहा जाता है अब हर राज्जे से लोगों को आने का मतलब है कि इस द्वीप पर हर त्योहार मनाया जाता ही होगा अन्मान एन निकबार भारत के कैसी चगे हैं जहां सबसे ज्यादा त्योहार मनाया जाते हैं इस द्वीप में अलग अलग धर्मों के लोग अपने त्योहारों को मनाते हैं यहाँ पर बंगाली लोग दुरगा पूचा मनाते हैं जबकि तमिल लोग, पंगूनी, उथीरम, तेलुगू लोगो द्वारा पॉंगल, ओनम जैसे त्योहार मनाये जाते हैं ऐसे में आखिर क्यों न इस द्वीप को सबसे अलग माना जाए, साथी आदिवासी द्वारा हस्त शिल्प को यहाँ बहुत महत्व दिया जाता है वहीं अगर बात करें खानपान के तो अंडमान एन निकोबार का खानपान बाकी राजियों से थोड़ा अलग है समुद्र के बीचो बीच पसे होने की वच्चे से से फूड और समुद्री जानवर खाना यहाँ सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है मचली, लॉपस्टर, समुद्री जीव, जींगा और कैकड़ा यहाँ सबसे ज्यादा खाया जाता है आनकि यहाँ ट्यूरिस्ट सबसे ज्यादा आते हैं तो इस दीब के रेस्तरा में आपको हर वैराइटी का खाना मिलेगा चलिए दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि अंडमान एन निकोबार में घूमने के लिए आपको कितने पैसे खर्श करने पड़ेंगे तो अगर आपकेले हैं तो आपको अंडमान एन निकोबार घूमने के लिए 7-8 दिन में लगबग 45,000 रुपे खर्श करने होंगे इस दीब समूपर आने का सबसे बढ़िया समय है दिसंबर का महीना इस मौसम के दोरान परिया टक सबसे ज्यादा आता है इस वक्त यहां क्रिसमस और नया साल बहुत जबरदस्ट से मनाये जाता है आप इस दोरान यहां आकर अपने सबसे बहतरीन वक्त गुजार सकते हैं अगर आप अंडमान में वेकेशन का प्लान बनाते हैं तो यहां अचाकर आप रोमांच से भर देने वाले वाटर स्पोर्ट्स फुरसत के पलों के लिए एक से बढ़ कर एक से विधाएं और कई ऐसे एक्टिविटीज का मसा उठा सकते हैं तो दोस्तो यह था इंडिया का सबसे खुबचुरत आईलेंड अंडमान एन निकबार कैसा लगा बताईए हमें कॉमेंट्स में क्या कभी आपने विजिट की है इस आईलेंड की